The exam wire में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्राचीन एवं मध्यकालीन इतिहास में सिक्कों पर आधारित प्रश्नों पर। यूपीएससी सिविल सेवा के साथ साथ राज्यों की सिविल सेवा परीक्षाओं एवं एक दिवसीय परीक्षाओं में सिक्कों पर आधारित एक दो प्रश्न अवश्य पूछे जाते हैं। इस वीडियो में सभी संभावित प्रश्नों को कवर किया गया है। यदि सिक्कों पर आधारित कोई प्रश्न आता है तो आप उसे इस वीडियो को देखने के बाद कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ शासक है, दूसरी तरफ उनकी मुद्रा है। पहला है फिरोज तुगलक, शशगनी, जीतल, इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक, बिख। आपको बताना है उपर्युक्त में से कितने युग्म सुमेलित हैं। केवल एक, केवल दो, कोई युग्म सुमेलित नहीं, या उपर्युक्त सभी। तो यहाँ आप देखेंगे फिरोज तुगलक, फिरोज तुगलक ने शशगनी प्रकार की मुद्रा चलाई थी, ये सही मैच है। जीतल की बात करें तो इल्तुतमिश ने, ये भी सही है। मोहम्मद बिन तुगलक ने बिख नहीं चलाया, ठीक है। बिख और अद्धा इन दोनों को फिरोज तुगलक नहीं चलाया था, ठीक है। अद्धा की बात करें तो अद्धा जीतल का एक बटे दो था, ठीक है, इसके नाम से आप देख रहे हैं। और वहीं बिख की बात करें तो बिख जो है ये जीतल का एक बटे चार था, ठीक है। और अद्धा और बिख इन दोनों मुद्राओं को फिरोज तुगलक ने चलाया था, इसे याद रखिएगा। और वहीं मोहम्मद बिन तुगलक को मुद्रा शास्त्री कहा जाता है, इसे भी याद रखिएगा। इसके सिक्कों, मोहम्मद बिन तुगलक ने सिक्कों के माध्यम से राजत्व का प्रचार प्रसार किया था और दोकानी और चांदी का सवाई टका भी मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया था। इन दोनों करेंसीज को भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के सिक्कों पर राम सीता की आकृति थी? ठीक है, राम सीता की, तो कॉमन सेंस से आप सही कर सकते हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर इसमें अकबर हो जाएगा, ठीक है। मुगल काल में सर्वप्रथम सोने के सिक्के चलाने का श्रेय अकबर को है, ठीक है। और मुगल काल में अकबर के समय से ही सिक्कों पर आकृतियां बननी शुरू हो गई थीं, ठीक है, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, शेर शाह की मुद्रा व्यवस्था में तांबे के दाम और जीतल का रुपया विनिमय दर क्या थी? एक अनुपात सोलह, बत्तीस अनुपात एक, अड़तालीस अनुपात एक या चौंसठ अनुपात एक। तो शेर शाह की मुद्रा व्यवस्था में तांबे के दाम और चांदी का रुपया का जो विनिमय दर थी वो थी चौंसठ अनुपात एक, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सिक्कों की धातुएं और दूसरी तरफ है राजवंश। कुषाण की बात करें स्वर्ण एवं ताम्र, ये सही सुमेलित है।
गुप्त की बात करें तो स्वर्ण एवं रजक, सातवाहन की बात करें तो सातवाहन शासकों ने स्वर्ण मुद्राएँ जारी नहीं की थी, ठीक है। सातवाहनों ने सर्वाधिक मात्रा में शीशे के सिक्के जारी किए थे, ठीक है, शीशे के सिक्के। शीशे के सिक्कों के अतिरिक्त सातवाहनों ने चांदी के सिक्के भी, ठीक है, चांदी, तांबा, कांसा और प्रोटीन के सिक्के भी जारी किए थे, लेकिन स्वर्ण के सिक्के इन्होंने नहीं जारी किए। और चांदी के सिक्के जो जारी किए थे ये भी बहुत थोड़ी मात्रा में, ठीक है, सर्वाधिक मात्रा में जो सिक्के हैं वो शीशे के हैं। तो यहाँ पे सी जो है वो सुमेलित नहीं है, बाकी सभी आपका सुमेलित हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाता है। यूपी पीसीएस में एक बार इस तरह से प्रश्न पूछा गया था। अगला प्रश्न देखते हैं। असत्य कथन का चयन करना है आपको। गुप्तकालीन चांदी के सिक्कों को रूप्यक कहा जाता था, बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट, ठीक है। मुगल काल में तांबे के सिक्के को दाम कहा जाता था, ठीक है, तांबे का सिक्का नाम दाम, ये भी सही है। मोहम्मद बिन तुगलक ने चांदी का अदली सिक्का प्रचलित किया, ये भी सही है, ठीक है। कुषाण कालीन सिक्कों को पर्ण नहीं कहा जाता था, ठीक है, तो ये डी स्टेटमेंट सही नहीं है, बाकी तीनों सही हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा है? कौड़ी, दीनार, पण या निश? तो यहाँ पर गुप्तकालीन जो स्वर्ण मुद्रा है उसका नाम था दीनार, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए? मोहम्मद बिन तुगलक, महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी या अकबर? तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा महमूद गजनवी। इसने संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए थे। महमूद गजनवी ने ही मुस्लिम शासकों में सबसे पहले भारतीय ढंग से सिक्के तैयार करवाए थे, इस बात को भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। असत्य कथन का चयन आपको करना है। यहाँ पर सिक्कों पर राजाओं के चित्र और तिथि लिखने की परंपरा यूनानियों ने शुरू की, ये बात बिल्कुल सही है। सिक्कों पर तारीख लिखने की, ध्यान दीजिएगा, डेट डालने की, तारीख लिखने की परंपरा सल्तनत काल में अलाउद्दीन खिलजी ने शुरू की थी, ये भी सही है। मौर्य शासकों के जो सिक्के हैं वो आहत मुद्रा की श्रेणी में आते हैं, ठीक है, पंचमार्क की कैटेगरी में आते हैं। आहत सिक्कों पर लेख पाए जाते हैं, ये स्टेटमेंट सही नहीं है, ठीक है। आहत सिक्के हैं, पंचमार्क हैं, तो इन पर लेख नहीं होंगे, इन पर आकृतियां होंगी, ठीक है। यदि आकृतियां होता तो ये स्टेटमेंट सही हो जाता। तो याद रखिएगा, आहत सिक्कों पर आकृतियां पाई जाती हैं, लेख नहीं पाए जाते हैं। और ये भी याद रखिएगा, जितने भी आहत सिक्के हैं उन पर सूर्य का अंकन अनिवार्य रूप से मिलता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सी एक मुद्रा नहीं है? इस तरह से भी प्रश्न कभी कभी पूछ लिया जाता है। हुंडिका, कांसू, औरई, करंजी। तो इसमें करंजी ये मुद्रा नहीं है, ठीक है। हुंडिका मुद्रा है मुद्रा है और ये कश्मीर में पाई गई, ठीक है। कांसू की बात करें तो चोलों की जो प्रचलित मुद्रा है वो कांसू है, ठीक है। औरई की बात करें तो चांदी के रोमन सिक्के हैं, उन्हें औरई कहा जाता है, ठीक है। ये चांदी के रोमन सिक्के हैं। हैं। निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक की सिंह निहंता शैली की मुद्राओं पर उसे सिंह का शिकार करते हुए दिखाया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय या विष्णुगुप्त। तो सिंह निहंता शैली और सिंह का शिकार करते हुए चंद्रगुप्त द्वितीय को दिखाया गया है, ठीक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सर्वाधिक मात्रा में शीशे के सिक्के सातवाहनों ने चलाए, स्टेटमेंट करेक्ट है। सर्वाधिक सोने के सिक्के कुषाणों ने चलाए, ये सही नहीं है। गुप्त काल में स्वर्ण और रजत सिक्कों का जो अनुपात है, याद रखिएगा, वो एक अनुपात सोलह था, तो ये स्टेटमेंट कई करेक्ट है। सर्वाधिक प्रकार के सिक्के कुषाण शासकों ने नहीं चलाए, बल्कि गुप्त शासकों ने चलाए थे। तो यहाँ पर आपका पहला और तीसरा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाता है, सी आंसर हो जाएगा। गुप्त काल में स्वर्ण रजत का जो अनुपात है वो एक अनुपात सोलह है। शक और कुषाण काल में जो अनुपात है वो एक अनुपात चौदह है, ये याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। और वहीं शक और सातवाहन काल में जो अनुपात है वो एक अनुपात पैंतीस है, उत्तराखंड पीसीएस 2021 में पूछा गया था, ठीक है। तो ये गुप्त काल में स्वर्ण रजक और इसके अलावा शक कुषाण काल में, ठीक है, और इसके अलावा शक और सातवाहन काल में जो अनुपात है उसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। कश्मीर के कारकोट वंश के नरेश लालित्यादित्य के सिक्के उत्तर प्रदेश के किस जिले से प्राप्त हुए हैं? कारकोट वंश के नरेश हैं लालित्यादित्य और कारकोट वंश कश्मीर का था, ठीक है। तो इसके सिक्के उत्तर प्रदेश में बांदा से मिले हैं, ठीक है, बुंदेलखंड क्षेत्र। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है, बौद्ध जातकों में उल्लिखित तीन प्रकार की स्वर्ण मुद्राओं में उच्च मूल्य वाली मुद्रा कहलाती थी, सुवर्ण, मशाका, किकट या निशाका। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा निशाका। तीन प्रकार की स्वर्ण मुद्राएँ बौद्ध जातकों में पाई गई, जिनमें सर्वोच्च मूल्य वाली मुद्रा निशाका है, ठीक है, इसे याद रखिएगा। यहाँ विकल्प में सुवर्ण भी दिया है, तो प्रश्न यदि ऐसा आ जाए तो गलत होने की संभावना अधिक होगी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके सिक्कों पर सर्वप्रथम बुद्ध का अंकन मिलता है? विम, कडफिसेस, कनिष्क, कुमारगुप्त या कुणिंद। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सबसे पहले कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन मिलता है।
इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। कौटिल्यकृत अर्थशास्त्र में जाली मुद्रा, ठीक है, नकली मुद्रा का निर्माण करने वालों को क्या कहा जाता था? कूटकार, डोरस, पर्ण्यकार या कूट रूपक। तो यहाँ कूट शब्द है, कूट रूपक आंसर हो जाएगा, ठीक है, जो नकली मुद्रा जारी करते थे उन्हें कूट रूपक कहा जाता था। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके सिक्कों पर मंदिरों की आकृतियों का अंकन मिलता है? कुणिंद, औदुम्बर या कनिष्क या नहपान। तो इसमें औदुम्बर और पांचालों की मुद्राओं पर मंदिरों की आकृतियों का अंकन मिलता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मुगल कालीन स्वर्ण सिक्का नहीं है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मुगल कालीन स्वर्ण सिक्के भी, चांदी के सिक्के भी, उनके नाम भी आपको पता होना चाहिए, प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन सा स्वर्णकालीन सिक्का नहीं है। तो जलाली जो है ये स्वर्ण सिक्का नहीं है, ये चांदी का सिक्का है, ठीक है। शेष सभी स्वर्ण सिक्के हैं। और याद रखिएगा ये चारों सिक्के शंसब, इलाही, जलाली और मोहर अकबर ने चलाए थे, जिनमें से जलाली चांदी का सिक्का है, शेष स्वर्ण सिक्के हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे आपको सुमेलित करना है, एक तरफ शासक एक तरफ मुद्रा है। अकबर शंशब, तो ये सही सुमेलित है, ठीक है। अभी आप देख चुके हैं अकबर ने शंशब स्वर्ण मुद्रा चलाई, जहांगीर ने आना नहीं चलाया, जहांगीर ने मुद्रा चलाई निसार, ठीक है। बाबर की बात करें तो बाबर ने काबुली मुद्रा चलाई है, ठीक है, और शाहजहां ने आना, ठीक है। तो इस तरह से आप सुमेलित कर लेंगे, वन फोर थ्री टू, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। मुगल काल में सर्वाधिक सोने के सिक्के अभी आपने देखा अकबर ने चलाए थे, और जहांगीर मुगल काल में पहला शासक है जिसने अपनी आकृति वाले सिक्के चलाए हैं, जबकि आप ऊपर आप देख चुके हैं अकबर ने अपनी आकृति वाले सिक्के नहीं चलाए हैं, बल्कि राम सीता की आकृति के सिक्के चलाए हैं। जहांगीर से शुरुआत होती है, जहांगीर ने अपनी आकृति वाले सिक्के चलाए हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? शेर शाह ने चांदी का रुपया प्रचलित किया, ये स्टेटमेंट सही है। अकबर का दाम अनुपात में उसके चांदी के अनुपात का एक बटे चालीसवां था, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी सही है। औरंगजेब की बात करें तो यहाँ पे अनुपात जो है एक बटे चालीस की जगह पे एक बटे साठ हो जाता है, ठीक है। औरंगजेब ने सिक्कों पर कलमा खुदवाना बंद कर दिया था, ये स्टेटमेंट भी सही है। मुगल काल में सब प्रथम स्वर्ण सिक्के चलाने का श्रेय जहांगीर को नहीं है, अभी आप देख ही चुके हैं अकबर को है, तो आपका जो आंसर है वो डी हो जाएगा, ठीक है। असत्य कथन जो सही नहीं है वही बताना है आपको, तो डी आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न देखते हैं। शीशे के सिक्के चलाने वाले शासक हैं सातवाहन, मौर्य, हिंद यवन या गुप्त। कोट से आपको उत्तर का चयन करना है। तो शीशे के सिक्के चलाने वाले सातवाहन शासक तो थे ही, इसके अलावा हिंद यवन भी थे, ठीक है। तो पहला और तीसरा आंसर हो जाएगा आपका डी आंसर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राजवंश के सिक्के अभी तक प्राप्त नहीं हुए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वाकाटक वंश, शुंग वंश, कुणिंद या कुषाण वंश। तो शुंग वंश के सिक्के अभी तक नहीं मिले हैं, शेष यहाँ पर जो वंश हैं उनके मिल चुके हैं। निम्नलिखित गुप्त शासकों में से किसने मयूर प्रकार की मुद्राएँ जारी की? समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या स्कंदगुप्त। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुमारगुप्त प्रथम ने मयूर प्रकार की मुद्राएँ जारी की थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने शाहरुख नामक चांदी का सिक्का चलाया? शाहरुख नामक, अकबर, हुमायूं, बाबर या शाहजहां। शाहरुख नामक चांदी का सिक्का बाबर ने चलाया, ठीक है, बाबर ने। और इसके अलावा बाबर ने बाबरी और, ठीक है, बाबरी और काबुली, ठीक है, इसे भी याद रखिएगा, ये दो सिक्के और चलाए थे, ठीक है। शाहरुख, बाबरी और काबुली ये तीनों सिक्के बाबर ने चलाए थे, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। शुद्ध अरबी के सिक्के निम्नलिखित में से किसने चलाए? तो शुद्ध अरबी के सिक्के निम्नलिखित में से किसने चलाए? करेक्ट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश, ठीक है। इल्तुतमिश ने शुद्ध अरबी के सिक्के चलाए और चांदी का टका और तांबे का जीतल भी इल्तुतमिश ने ही चलाया है, इसे भी याद रखिएगा। दिल्ली सल्तनत की व्यवस्थित मुद्रा प्रणाली शुरू करने का श्रेय भी इल्तुतमिश को है। इस स्टेटमेंट को भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। अगला प्रश्न देखते हैं। पहला राजपूत शासक जिसने स्वर्ण सिक्के चलाए, ये प्रश्न भी वेरी इंपॉर्टेंट है। गांगेय देव, विग्रहराज चतुर्थ, अर्णोराज या लक्ष्मीकरण। तो गांगेय देव पहला राजपूत शासक है जिसने स्वर्ण सिक्के चलाए। निम्नलिखित में से कौन पहला सुल्तान था जिसने भारत में सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया? इल्तुतमिश, मोहम्मद बिन तुगलक, बलबन या बहलोल लोदी। तो मोहम्मद बिन तुगलक पहला सुल्तान है जिसने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किया, टोकन करेंसी का प्रचलन किया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
शक क्षत्रप काल में सोने चांदी के सिक्कों का अनुपात क्या था? ऊपर आपको बता चुके हैं, एक अनुपात पैंतीस, ठीक है। और वहीं गुप्त काल में अनुपात एक अनुपात सोलह है और शक कुषाण काल में अनुपात एक अनुपात चौदह है। अगला प्रश्न देखते हैं, गदहिया था सिक्का भूमि कर, व्यापार कर या सैन्य अधिकारी? यह प्रश्न उत्तराखंड पीसीएस 2021 में पूछा गया था। गदहिया एक सिक्का है, ठीक है, हूण शासकों ने यह सिक्का चलाया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, आहत सिक्कों की सबसे बड़ी निधि कहाँ से प्राप्त हुई है? आहत सिक्कों की, पंचमार्क सिक्कों की जो सबसे बड़ी निधि है वो प्राप्त हुई है अमरावती से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, कुषाण शासकों में सर्वप्रथम किसने भारतवर्ष में स्वर्ण सिक्का चलाया? विम कडफिसेस मिनांडर, डेमेट्रियस द्वितीय या हुविस्क? तो इसमें करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा विम कडफिसेस, ठीक है। विम कडफिसेस ने भारतवर्ष में कुषाण शासकों में सबसे पहले सिक्का चलाया था गोल्ड का, ठीक है। हुविष्क की बात करें तो यहाँ पर हुविष्क के बारे में एक स्टेटमेंट जान लें। हुविष्क के सिक्कों पर सर्वाधिक हिंदू देवी देवता का अंकन है। ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, निम्नलिखित में से किसके सिक्कों पर सर्वाधिक हिंदू देवी देवता का अंकन है? तो आपका आंसर हो जाएगा हुविष्क, ठीक है। और वहीं शिव पार्वती का अंकन हर्ष के मुद्राओं पर मिलता है, ठीक है। हर्ष, दोनों को याद रखिएगा, दोनों स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट हैं। गुप्त शासकों में सर्वप्रथम सोने का सिक्का किसने चलाया? चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त या समुद्रगुप्त? तो गुप्त शासकों में सर्वप्रथम सोने का सिक्का चंद्रगुप्त प्रथम ने चलाया, ठीक है। वहीं गुप्त काल में सर्वाधिक मुद्राएँ चंद्रगुप्त द्वितीय ने चलाई हैं। सर्वाधिक मुद्राओं की बात करें तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने, और सोने का सबसे पहले सिक्का किसने? तो चंद्रगुप्त प्रथम हो जाएगा। वहीं सबसे कम मुद्राएँ किसने? तो स्कंदगुप्त हो जाएगा। कुमार गुप्त ने सर्वाधिक प्रकार की मुद्राएँ चलाई हैं, ठीक है, सर्वाधिक प्रकार की, कुमार गुप्त हो जाएगा। तीनों स्टेटमेंट याद रखिएगा। और गुप्त मुद्राओं की जो पहली निधि है वो हमें मिली थी कलकत्ता के कालीघाट से, ठीक है, पूछा जा सकता है। और सबसे बड़ी निधि जो मिली है ये आपको पता होगी बयाना से, ठीक है, बयाना भरतपुर राजस्थान, यहाँ गुप्त शासकों की सबसे बड़ी निधि प्राप्त हुई है और पहली निधि मिली थी कालीघाट कलकत्ता से, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस हूण शासक के सिक्कों पर नंदी एवं त्रिशूल का अंकन मिलता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तोरमाण, खुशनवाज, मिहिरकुल या इनमें से कोई नहीं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मिहिरकुल, ठीक है। इसके सिक्कों पर नंदी एवं त्रिशूल का अंकन मिलता है। हूण शासक है ये।
अगला प्रश्न देखेंगे, यहाँ पे आपको सुमेलित करना है। आखिरी प्रश्न है, एक तरफ सिक्के का नाम है, दूसरी तरफ प्रचलित राज्य। इस तरह से प्रश्न भी पूछा जाता है। महमूदी, तो महमूदी ये सिक्का गुजरात में प्रचलित था, ठीक है। पगोड़ा की बात करें तो पगोड़ा नाम से ही आप देख रहे होंगे ये सिक्का विजयनगर में प्रचलित था। और मुजफ्फर शाही की बात करें तो ये मालवा में, ठीक है। तो वन थ्री टू ये आपका आंसर हो जाएगा, सी में है वन थ्री टू। इस तरह से आप सुमेलित कर लेंगे, ठीक है। तो ये थे प्राचीन एवं मध्यकालीन इतिहास सिक्कों पर आधारित मोस्ट इंपॉर्टेंट मोस्ट एक्सपेक्टेड प्रश्न। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका।